लक्षद्वीप जाना है तो ये वीडियो पूरा देखें। कितना आएगा खर्च, फ्लाइट टिकट से लेकर होटल तक जाने कितने में घूम लेंगे पूरा आइलैंड। इन खूबसूरत आइलैंड लक्षद्वीप काफी चर्चा में है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीरें सोशल मीडिया पर आने के बाद ये जगह फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन बन गया है। अब सिर्फ भारतीय ही नहीं, विदेशी टूरिस्ट भी लक्षद्वीप घूमने आना चाहते हैं। कई सेलेब्स भी लक्षद्वीप जाने के लिए फैंस से अपील कर रहे हैं और खुद भी इस द्वीप पर आना चाहते हैं। लक्षद्वीप की बात करें तो यह बेहद खूबसूरत है और मालदीव को भी मात देता है। लक्षद्वीप जाना चाहते हैं तो इसका दो तरीका है, पहला फ्लाइट से और दूसरा पानी के रास्ते। फ्लाइट से लक्षद्वीप जाना है तो सबसे करीबी एयरपोर्ट कोच्चि का अगत्ती एयरपोर्ट है। लक्षद्वीप पहुंचने का यह एकमात्र एयरपोर्ट है। देश में किसी भी जगह से अगत्ती के लिए फ्लाइट बुक कर सकते हैं। कई एयरलाइन कंपनियां लक्षद्वीप जाने के लिए सीधी फ्लाइट सुविधा देने लगी हैं। दिल्ली से लक्षद्वीप के फ्लाइट टिकट का चार्ज एक तरफ का टेन थाउजेंड रुपए से शुरू होता है। कोच्चि से अगत्ती तक का सफर फ्लाइट से 90 मिनट की है, जिसका किराया 5500 से 6500 रुपए तक है। बेंगलुरु से कोच्चि होते हुए जाने वाली फ्लाइट के एक तरफ का किराया करीब 7500 रुपए है। वहीं लक्षद्वीप के लिए शिप का किराया फोर से एट हजार रुपए है। शिप से फाइव दिन का lakshadweep tour पैकेज बुक करते हैं तो मुंबई से लक्षद्वीप वाया कोच्चि ट्रिप का पैकेज थर्टी नाइन हजार से वन पॉइंट वन थ्री लाख रुपए तक प्रति व्यक्ति हो सकता है। अब बात करें ये खाने की तो आपको वन थाउजेंड रुपया में दो लोगों का खाना हो जाएगा। क्योंकि यह एक आइलैंड है तो आपको यहाँ खाना थोड़ा महंगा पड़ सकता है। लक्षद्वीप में ठहरने के लिए पहले से होटल बुकिंग करके जाना फायदे का सौदा हो सकता है। लक्षद्वीप में सिर्फ 184 बेड की कैपेसिटी ही है, इसलिए कमरे मिलने में समस्या आ सकती है। लक्षद्वीप जाने का खर्च प्रति व्यक्ति 30 से 35 हजार रुपए तक आ सकता है। अगर आप लक्षद्वीप जाना चाहते हैं तो ट्रैवल पैकेज लेके जाना फायदे का सौदा हो सकता है। अगर आपको मेरी इस वीडियो से जानकारी मिली हो तो इस वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री राम।